Hi everyone, welcome to study spring. आज है 17 दिसंबर और आज ही के दिन पट्टाभि सीतारामैया का निधन हुआ था। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे पट्टाभि सीतारामैया के जीवनी को। बट बिफोर टू बिगिन, अगर आपको ऐसा लगता है कि चैनल डेडिकेटली वर्क करती है आपके लिए, तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर लीजिएगा। हमें मोटिवेट करता है आपके लिए रोज कुछ नया करने के लिए। देखिए, पट्टाभि सीतारामैया जो थे वो भारत के एक प्रसिद्ध डॉक्टर, स्वतंत्रता सेनानी, गांधीवादी और एक पत्रकार हुआ करते थे। पट्टाभि सीतारामैया का जो जन्म था वो 24 दिसंबर 1880 को आंध्र प्रदेश के नेल्लूर तालुके में एक निर्धन परिवार में हुआ था। उनके पिता 8 रुपए प्रति महीने के वेतन पे गृहस्थी चलाया करते थे और सीतारामैया जब 4 या 5 वर्ष के थे तो उनके पिता की मृत्यु हो गई थी। ये वो समय था जब पट्टाभि सीतारामैया दिक्कतों का सामना कर रहे थे और उन्होंने बहुत सारी दिक्कतों को सह करके बीए की डिग्री जो है वो मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज से प्राप्त की थी। इसके बाद करिनार में एक धनी वकील के कन्या से उनका विवाह हो गया था और यहाँ से उन्हें कुछ सपोर्ट मिला और उन्होंने मेडिकल की पढ़ाई पूरी की और मछलीपट्टनम में चिकित्सक के रूप में उन्होंने व्यावसायिक जो है वो जीवन प्रारंभ कर दिया। लेकिन उनके अंदर राष्ट्रीयता की भावना जरूर थी और जब बंग भंग आंदोलन हुआ था उस वक्त जो देशव्यापी आंदोलन था उसमें उन्होंने भाग लिया और वो कॉलेज के दिनों से ही कांग्रेस के संपर्क में आ चुके थे। राष्ट्रीय विचारों के प्रचार के लिए उन्हें उन्होंने जन्मभूमि नामक एक साहित्यिक पत्र को भी निकाला था जो कि अंग्रेजी में जो है वो लिखा जाता था। 1916 से लेकर के 1952 तक वे अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के कार्य समिति के सदस्य के रूप में कार्य किया था उन्होंने। और महात्मा गांधी के प्रभाव से उन्होंने 1920 में असहयोग आंदोलन के समय चिकित्सा का कार्य छोड़ दिया और यहाँ से जो है वो पूर्ण रूप से राजनीतिक में प्रवेश कर चुके थे। आंदोलन में भाग लेने के कारण उन्हें 1930, 1932 और 1942 में जेल जाना पड़ा और सीतारामैया उन्नीस सौ उनचालीस में जो है वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के पद के लिए जो है उन्होंने पर्चा भरा था और उस वक्त वो अत्यंत चर्चा में रहे थे। लेकिन सुभाष चंद्र बोस जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस में महात्मा गांधी का आशीर्वाद प्राप्त किए और सीतारामैया से जो है वो 1377 के मुकाबले 1580 वोट से जीत गए थे। इस जीत पर महात्मा गांधी ने बोला था कि पट्टाभि सीतारामैया की हार जो है वो मेरी हार है। पट्टाभि सीतारामैया महात्मा गांधी के बहुत नजदीक थे और बाद में लेकिन 1948 में वे जयपुर कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुने ही गए थे। इसके बाद वे भाषाई आधार पर जब राज्यों के पुनर्गठन की मांग हो रही थी तो वो jvp committee के मेंबर हुआ करते थे, जिसमें जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभि सीतारामैया ने अहम भूमिका निभाई थी। उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सत्तावन तक वो मध्य प्रदेश के राज्यपाल के रूप में भी कार्य किए थे। भारत की स्वतंत्रता के बाद पट्टाभि सीतारामैया किसी भी राजनीतिक पद के लिए चुनाव नहीं लड़ा था और वे लेखन कार्य में लग गए थे और एक लेखक के रूप में जो है उनकी बहुत ख्याति हुई थी और उनके द्वारा जो लिखी प्रमुख पुस्तकें हैं, ग्रंथ है, उसमें 60 year of Congress, Indian nationalism, redistribution of state, history of the Congress बहुत महत्वपूर्ण रहे थे। उनके महत्वपूर्ण कार्य में 1915 में कृष्णा कोऑपरेटिव सेंट्रल बैंक की स्थापना करना था। 1923 में उन्होंने आंध्र बैंक की स्थापना में भाग लिया था। 1925 में आंध्र इंश्योरेंस कंपनी की स्थापना में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका थी और उन्नीस सौ उनतीस में भारतीय लक्ष्मी बैंक लिमिटेड की स्थापना उन्होंने की थी। 17 दिसंबर उन्नीस सौ उनसठ मतलब आज ही के दिन पट्टाभि सीतारामैया का देहांत हो गया था। तो अगर आपको ऐसा लगा कि पट्टाभि सीतारामैया की जीवनी से रिलेटेड सारी बातों को आपने डिस्कस किया जो कि आपके एग्जाम में आ सकते हैं और जो आपके नॉलेज को कहीं ना कहीं बूस्टअप किया, तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर लीजिएगा। हमें मोटिवेट करता है आपके लिए रोज कुछ नया करने के लिए। आज हम लोगों ने पट्टाभि सीतारामैया की जीवनी को देखा। नेक्स्ट डे किसी नए व्यक्ति के जीवनी को देखेंगे जो कि आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेवेंट होगा उनकी जीवनी, और आपके एग्जाम में जो भी पूछे जाने वाले पॉइंट होंगे उसको टू द पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आज के सेशन के लिए इतना ही। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye and take care.